तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग इस चैप्टर का जो नाइन्थ क्लास का चैप्टर था, तो ये जो हमारा चैप्टर है दूसरा चैप्टर, तो इस चैप्टर में हमने जो भी क्वेश्चन था पीछे कर रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग Objective question देखने वाले हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है आपका पहला नंबर क्वेश्चन, परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार कैसा होता है। तो पीछे हमने बेसिक में भी बताया था कि जो दशमलव प्रसार होता है परिमेय संख्या का, वो तो या तो शांत होगा, ठीक है, या तो कट जाएगा डिवाइड देने के बाद, या फिर अशांत होगा, लेकिन अशांत में वो उसका जो संख्या है वो बार बार रिपीट होगा, मतलब कि आवर्ती होगा, ठीक है। तो ये हमने बताया था। तो यहाँ पे जो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार होगा वो अशांत अनावर्त का मतलब होता है रिपीट नहीं होगा, कटेगा भी नहीं और रिपीट भी नहीं होगा, बार बार बदल बदल कर संख्या आएगा, तो ये नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी में है कि शांत है या तो अशांत आवर्ती है, तो परिमेय संख्या या तो शांत होगा कट जाएगा, या फिर अशांत होगा लेकिन वो आवर्ती होगा, रिपीट होगा बार बार। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। और दूसरा नंबर क्वेश्चन है, अपरिमेय संख्या का दशमलव प्रसार कैसा होता है। तो अपरिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अशांत होता है लेकिन अनावर्त होता है, यानी रिपीट नहीं होता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है अशांत अनावर्त होता है, शांत होता है परिमेय संख्या का, अशांत आवर्ती होता है परिमेय संख्या का। तीसरा है निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। तो यहाँ पे देखिए ए नंबर में ही बोल रहा है कि शून्य एक अपरिमेय संख्या, जबकि हमको पता है कि शून्य जो है वो एक परिमेय संख्या है, क्योंकि परिमेय संख्या में नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, जबकि ऊपर कोई दिक्कत नहीं है, नीचे आपका एक छुपा हुआ रहता है। तो इस प्रकार से ये हमारा शून्य एक परिमेय संख्या होता है। और यहाँ पे बोल रहा है कि निम्नलिखित में कौन कथन असत्य है। तो यहाँ पे बोल रहा है शून्य एक अपरिमेय संख्या, ये कथन जो होगा असत्य होगा, ऑप्शन नंबर ए। बाकी जो भी हम लोग देखें प्रत्येक पूर्णांक संख्या एक परिमेय संख्या होता है, तो जो भी पूर्णांक हो वो एक परिमेय संख्या होगा। दो परिमेय संख्याओं के बीच कम से कम एक अपर एक परिमेय संख्या होता है, ये सबको पता है, ठीक है। मतलब होता बहुत सारे हैं लेकिन कम से कम एक परिमेय संख्या होता है, ठीक है। डी में प्रत्येक वास्तविक संख्या या तो परिमेय संख्या है या अपरिमेय संख्या है, तो वास्तविक संख्या या तो परिमेय संख्या होगा या तो अपरिमेय संख्या होगा, इन्हीं के समूह को हम लोग वास्तविक संख्या बोलते हैं। चौथा नंबर है निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है। तो यहाँ पे बोल रहा है एक परिमेय और एक अपरिमेय संख्या का योग या फिर अंतर सदा अपरिमेय संख्या होता है। तो ये सही है कि एक परिमेय संख्या जैसे दो है और अगर उसमें जोड़े रूट थ्री तो ये ऐसा ही रहेगा और ये अपरिमेय संख्या, या फिर घटाएंगे भी तो वैसा ही रहेगा। बी में एक परिमेय और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल या भागफल यानी वो अशून्य होना चाहिए, तो एक अपरिमेय संख्या होगा। तो ये भी सही है कि एक अपरिमेय संख्या होगा। कोई भी परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या अगर डिवाइड करेंगे इस प्रकार से या फिर इस प्रकार से तो ये अपरिमेय ही रहने वाला, ठीक है। जबकि यहाँ पे सी में बोला दो अपरिमेय संख्याओं का योग अंतर सदा एक पर अपरिमेय संख्या होता है, तो ये आपका असत्य कथन होगा, चूँकि दो अपरिमेय संख्या यहाँ पे सेम है ना, जैसे रूट थ्री है और रूट थ्री को घटाएंगे अंतर तो यहाँ पे जीरो आ जाता है, जो जबकि हमको पता है जीरो परिमेय संख्या थी। यहाँ पे दो अपरिमेय संख्या था जिसका अंतर यहाँ पे परिमेय संख्या आ गया, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि दो अपरिमेय संख्याओं का योग अंतर सदा एक अपरिमेय संख्या होता है, जबकि हमने अभी देखा परिमेय संख्या होता है।
हो भी जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये कथन जो है वो असत्य होगा। बाकी यहाँ पे नीचे डी में बोल रहा है दो परिमेय संख्याओं का योग अंतर गुणनफल या भागफल सदा परिमेय संख्या होता है। तो ये परिमेय संख्या का योग या अंतर गुणनफल भागफल सदा परिमेय संख्या ही होगा। पाँच नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है? तो परिमेय संख्या यहाँ पे देखिए ये एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का अंतर अपरिमेय संख्या होगा। इसमें भी परिमेय अपरिमेय का गुणनफल अपरिमेय होगा और इसमें भी योग है तो अपरिमेय ही होगा। और इसको देखें तो A plus B into A minus B के फॉर्म में ये टूट जाएगा, या फिर इसको आपस में गुना करेंगे इस वाले डी वाले ऑप्शन को तो ये परिमेय संख्या में आ जाएगा। वैसे देखिए A plus B into A minus B का फार्मूला है तो ए का स्क्वायर मतलब पाँच का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर माइनस रूट का रूट का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा और माइनस में रूट टू का स्क्वायर से रूट कटेगा तो टू हो जाएगा, यानी तेईस आ जाएगा। मतलब यहाँ पे रूट का काम खत्म, यानी ये हमारा परिमेय संख्या, इसको कैलकुलेशन करेंगे तो पाँचवा नंबर का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, यदि परिमेय संख्या पी बाई क्यू इस प्रकार हो कि क्यू बराबर टू के पावर एम गुना पाँच के पावर एन, जहाँ एम और एन एक प्राकृत संख्या है, तो, तो संख्या पी क्यू को इस प्रकार के दशमलव में लिखा जा सकता है। हमें पता है कि अगर Q दो के पावर m और पाँच के पावर n, यानी दो जितना हो पाँच जितना हो, अगर ऐसा होगा तो वो शांत होगा। और अगर Q दो पाँच के अलावा या फिर जो भी दो पाँच अगर ना हो या दो पाँच के अलावा कुछ आता है तो वो अशांत होगा, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा था पीछे भी। तो इस कंडीशन में यहाँ पे देख रहे हैं कि जो p बाई क्यू के इस प्रकार हो, अगर इस रूप में है तो m और n प्रकृत संख्या है तो संख्या पी क्यू को किस रूप में दशमलव में लिख सकते हैं तो वो हो जाएगा शांत, ठीक है। अगर इस रूप में है तो वो शांत होगा। अशांत अनावर्ती मतलब अपरिमेय संख्या, अशांत आवर्ती मतलब परिमेय संख्या होगा, लेकिन वो दो पाँच के रूप में अगर क्यू टूट जाता है, ठीक है, तो वो शांत होता है। तो ये इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। अब यहाँ पर देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार शांत अशांत आवर्ती होगा। तो यहाँ पे पी बाई क्यू के रूप में दिया हुआ हमें पता है क्यू को देखना है, अगर क्यू का जो फैक्टर जब करेंगे उसका, ठीक है, तो उसमें दो पाँच आना चाहिए, अगर उसके अलावा कोई आएगा तो वो अशांत आवर्ती होगा और अन्यथा वो शांत होगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं नीचे तो सिर्फ पाँच ही है तो ये आपका शांत होगा। वैसे आप डिवाइड करके भी देख सकते हैं पाँच और तीन में, तो यहाँ पे जीरो दशमलव पाँच छः का तीस ऐसा कट गया, ठीक है, कट गया, जीरो पॉइंट सिक्स आएगा, तो ये हमारा शांत ही होगा। वैसे ही इस पच्चीस को तोड़ेंगे तो पाँच गुना पाँच आएगा, तो ये भी शांत होगा क्योंकि दो पाँच ही है, पाँच आता है या फिर दो आए या दो पाँच आए, इसके अलावा कुछ आएगा तब। यहाँ पे देखिए साठ है और अठारह, साठ अठारह से डिवाइड करेंगे तो भी ये कट जाएगा। अब इसको छोटा करके हम लोग देखेंगे, चूँकि ये सरलतम रूप नहीं है। तो यहाँ पे देखें तो तीन छक्का अठारह और दस छक्का साठ, ये सरलतम रूप आ गया तीन बटा दस। अब दस को तोड़ेंगे तो दो गुना पाँच, यहाँ पे दो और पाँच ही आ रहा है, तो ये भी शांत ही होगा। वैसे भी तीन में दस से डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री आएगा, ठीक है। और उसके बाद सात बटे अठारह है, तो अठारह यहाँ पे अगर इसको तोड़ेंगे तो तीन गुना तीन तीन नौ और दूनी अठारह, यहाँ पे तीन आ रहा है, दो और पाँच होता तो ठीक है वो शांत होता, लेकिन यहाँ पे तीन और ये आ रहा है दो, तो इसका मतलब ये हमारा जो होगा वो अशांत आवर्ती होगा, अशांत होगा और रिपीट होगा बार बार। आप चाहे तो डिवाइड भी कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे ऊपर हमने देखा जिसका टू के पावर एम पाँच के पावर एन होता है तो वो शांत होता है, अन्यथा वो अशांत आवर्ती होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आठवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसका दशमलव प्रसार शांत है। तो उसी प्रकार से नीचे देखेंगे तो यहाँ पे ये ये जो हम लोग देख रहे हैं नीचे सात है, मतलब कि दो पाँच तो होगा नहीं, तो ये शांत नहीं होगा। इसमें भी देखें तो तेरह तिया उनचालीस, तो ये इसमें भी नहीं आता है। चालीस को तोड़ेंगे तो यहाँ पे दो गुना दो, दो दूनी चार, पचे बीस दूना चालीस, ऐसा। इसमें दो आ रहा है, दो के पावर तीन और गुना पाँच के पावर कुछ नहीं तो एक, तो दो के पावर एम पाँच के पावर एन, ऐसा ही रूप में ये है, यानी दो पाँच आ रहा है। इसका मतलब ये जो होगा हमारा सी ऑप्शन नंबर ये शांत होगा। बाकी इसको तोड़ेंगे तो तीन नंबर तीन तिया तीन, तीन बार आएगा ये तीन, तो ये भी अशांत ही होगा, ठीक है, आवर्ती अशांत आवर्ती होगा। उसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन को देखें तो नाइन नंबर क्वेश्चन निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ पे देख रहे हैं छत्तीस है, तो इसका वर्गमूल छः होता है, ये परिमेय संख्या होगा। इसमें देखिए पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है और प्लस में दो इंटू में है तो पाँच दूनी ऊपर दस हो जाएगा, और नीचे में उनचास का वर्गमूल सात होता है तो दस बटा ये सात, ये हमारा परिमेय संख्या होगा। उसके बाद रूट बीस को अगर हम लोग तोड़ेंगे तो इसका कोई भी वर्गमूल नहीं होता, इसलिए हमारा ये अपरिमेय संख्या होगा। जबकि एक सौ चौवालीस का बारह होता है, बारह का वर्गमूल मतलब एक सौ चौवालीस का बारह वर्गमूल होता है, इसलिए वो शांत होगा। तो ये ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन में बोला निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। यहाँ पे दशमलव के बाद सम संख्या होना चाहिए, जैसे दो है, इसमें भी दो है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग दशमलव को इग्नोर करना, अगर सम संख्या है तो एक सौ एक सौ उनहत्तर ही है, एक सौ उनहत्तर का होता है तेरह, वन पॉइंट थ्री इसका वर्गमूल आएगा, और इसका इक्यासी का नाइन नौ होता है, इसका जीरो पॉइंट नाइन आएगा, दो अंक बाद यहाँ दशमलव, इसमें एक अंक बाद दशमलव देना है, ठीक है। माइनस में रहेगा तो माइनस में। और इसमें इसमें देखें तो एक सौ चौवालीस का भी बारह आता है, और लेकिन जबकि इसका देखें तो पच्चीस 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 काटेंगे तो एक बटा पाँच आएगा, अंडर रूट है तो इसका तो कोई भी वर्गमूल नहीं आएगा। इसका मतलब ये जो हमारा परिमेय संख्या होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे वाला संख्या में कौन सी संख्या है, ये वाला कौन सी संख्या है, तो यहाँ पर देख रहे हैं टू पॉइंट फिर जीरो है, फिर वन है, उसके बाद देख रहे हैं डबल जीरो है, फिर वन है, फिर ट्रिपल जीरो है, फिर वन है, इसी प्रकार से ये डॉट डॉट है। मतलब यहाँ पे कोई भी संख्या रिपीट नहीं हो रहा है, जीरो एक जीरो के बाद एक, फिर डबल जीरो है, फिर यहाँ पे ट्रिपल जीरो है, तो ये बार बार चेंज हो रहा है। इसका मतलब ये कट भी नहीं रहा है, डॉट डॉट लगा हुआ है, इसका मतलब ये अशांत है और अशांत के साथ ये अनावर्ती है, ठीक है। तो अनावर्ती है अगर, तो ये हमारा अपरिमेय संख्या होता है। चूँकि शांत अशांत होता है, आवर्ती होता है तो वो परिमेय संख्या होता है, इसलिए अपरिमेय संख्या होगा। अपरिमेय संख्या अशांत और अनावर्ती होता है। यहाँ पे बारह नंबर में निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या नहीं है? अपरिमेय संख्या नहीं है इसका मतलब कि वो रिपीट नहीं होगा, ठीक है। जबकि हम लोग को वन ये में ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, यहाँ पर ए में अगर देखें तो यहाँ पे फाइव है, फिर point two five two five इस प्रकार से डॉट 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 लगा हुआ, मतलब two five two five repeat है। इसका मतलब ये वाला जब पहला वाला ही संख्या हमारा ऑप्शन नंबर ए वाला, ये वाला हमारा रिपीट हो रहा है, इसका मतलब ये परिमेय संख्या है, तो मतलब ये अपरिमेय संख्या नहीं है। तो निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बाकी अब देखें तो रिपीट नहीं होगा, टू जीरो फिर डबल जीरो आ गया, फिर ट्रिपल जीरो, तो ये हमारा परिमेय संख्या। उसके बाद इसमें भी देखें तो टू फाइव टू फाइव मतलब टू फाइव फिर डबल फाइव है, फिर ट्रिपल फाइव है, इस प्रकार से रिपीट नहीं हो रहा है, इनमें से कोई नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहाँ पर तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन चार बटा नाइन का दशमलव रूप है? तो जितना ऊपर रेकरिंग रहता है उतना नीचे नाइन आता है, इसका मतलब चार पे एक रेकरिंग होगा, मतलब एक संख्या पे रेकरिंग होगा, जितना संख्या पे रेकरिंग हो रहेगा उतना नौ नीचे आता है, तो एक संख्या मतलब चार के ऊपर रेकरिंग, ठीक है, जीरो पॉइंट फोर ऐसे भी हम लोग बना सकते हैं, या फिर हम लोग चार में नाइन से डिवाइड करेंगे तो नौ चौ छत्तीस यहाँ पे आएगा, पहले तो जीरो देंगे और दशमलव देंगे तब यहाँ पे जीरो आएगा, नौ चौ नौ चौ छत्तीस तो यहाँ पे चार बचेगा, फिर नौ चौ छत्तीस फिर चार बचेगा, फिर चार चार बार में लगेगा, यानी जीरो पॉइंट चार के ऊपर रेकरिंग लगाएंगे क्योंकि ये रिपीट हो रहा है, तो इसका मतलब इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार से चौदह नंबर क्वेश्चन है, जीरो पॉइंट फाइव फाइव पे पॉइंट ऐसा लगा हुआ मतलब कि ये रेकरिंग है, या फिर वैसा लिख सकते हैं या फिर ऐसा लिख सकते हैं। तो इसमें मतलब नीचे पचपन के बाद नीचे डबल नाइन आएगा क्योंकि दो अंक पे रेकरिंग है, और इसको काटेंगे तो ग्यारह पचे पचपन, यानी पाँच से ग्यारह बार में कट जाएगा, और फिर नाइन से ग्यारह बार में पाँच बटा नौ आएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। या फिर इस तरीके मतलब कैसे पी वाई क्यू के रूप में लिखा जाता है हमने पहले भी बताया। फिर उसी प्रकार से पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, जीरो पॉइंट टू के ऊपर रेकरिंग है, एक संख्या है तो इसका मतलब दो एक नौ आएगा, तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा दो बटा नौ, ये हमारा ऑप्शन नंबर बी है। सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन ग्यारह बटा तीन का दशमलव रूप है, तो तीन से अगर ग्यारह में डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे तीन तिया नौ बचेगा दो, फिर पॉइंट देंगे तो यहाँ पर जीरो आएगा, तो तीन छक्का अठारह, फिर दो बचेगा तो फिर जीरो आएगा, तीन छक्का अठारह, फिर दो ही बचेगा, मतलब थ्री पॉइंट सिक्स बार बार रिपीट करेगा तो इस पर रेकरिंग रहेगा, ठीक है। तो थ्री पॉइंट सिक्स पर रेकरिंग, ये ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और सत्रह नंबर है, निम्नलिखित में कौन रूट टू का दशमलव प्रसार है? रूट टू का दशमलव प्रसार होता है वन पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर सी है, तो इसको आप ध्यान में रखें।
और अठारह नंबर क्वेश्चन है कि पाई कैसी संख्या, पाई जो है एक अपरिमेय संख्या है, जबकि इसका जो वैल्यू है बाईस बटा सात, ये हमारा परिमेय संख्या है, ठीक है। उसके बाद उन्नीस नंबर है, पाई का सन्निकटन मान जो होता है वो बाईस बटा सात होता है, जब जो बाईस होता है वो किसी वृत्त की जो परिधि होता है वो बाईस होता है और जो इसका व्यास होता है वो सात होता है। जब व्यास ये जो परिधि है, परिधि अगर बाईस होगा तो उसका जो व्यास है वो सात ही होगा। इसी के अनुपात को हम लोग पाई का वैल्यू मानते हैं, ठीक है। तो ये होता है। और बीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन रूट तीन का दशमलव प्रसार है, सात सौ बत्तीस, one point seven three two होता है। तो one point seven three two option number one है, इसका वैल्यू आप निकाल भी सकते हैं या फिर इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। इक्कीस नंबर को चूँकि यह परिमेय संख्या है, इसका वैल्यू जो है वो अनंत तक जाएगा और बार बार रिपीट भी नहीं करता है, आपको पता ही है परिमेय संख्या मतलब आसान अनावर्ती होता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन रूट टू और रूट थ्री के बीच में परिमेय संख्या होगा, तो रूट टू और रूट थ्री, तो रूट थ्री रूट टू का अभी हमने देखा one point four one four होता है। अभी दो अंक तक ले लेते हैं चूँकि दो अंक की दो अंक से ज़्यादा भी इसमें कोई ऑप्शन में नहीं है। उसके बाद रूट थ्री का one point seven three two होता है, तो हम लोग इधर ले लिए तिहत्तर, इधर इस प्रकार से चालीस सत्तर भी माने तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ये हमारा वन पॉइंट वन फोर ऐसा होता है। तो इसमें देखिए ये तो छोटा हो जाता है इससे, जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट ये भी छोटा है, और वन पॉइंट नाइन है तो ये इससे बड़ा है और इससे भी बड़ा है, था ना, यहाँ पे इससे भी बड़ा है वन पॉइंट नाइन मतलब नब्बे है एक तरीका से, इधर जीरो छुपा हुआ रहता है, तो ये तो इकतालीस ही है, मतलब चार भी माने तो ये छोटा वन पॉइंट नाइन से ये भी छोटा है, तो ये तो बीच में होगा नहीं, और ये भी तो ये इससे भी छोटा है, ठीक है, वन पॉइंट फोर से भी छोटा है, ये दोनों जीरो पॉइंट में आता है। लेकिन वन पॉइंट फाइव देखे या फिर वन पॉइंट फिफ्टी इसको बोल सकते हैं ऐसा, तो वन पॉइंट फाइव जो है इससे बड़ा है, वन पॉइंट फोर से बड़ा है और वन पॉइंट सेवन से छोटा है, मतलब इसके बीच में आएगा वन पॉइंट फाइव। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। इन दोनों के बीच में जो परिमेय संख्या होगा वो ये होगा। और उसी प्रकार से बाईस में वन बटा फोर और वन बटा थ्री के ठीक बीच वाली संख्या, तो अगर इसको हम लोग ए माने और इसको अगर बी में समझे तो हम फार्मूला था वन बटा two into A plus B, मतलब ए प्लस बी में से हम लोग दो से डिवाइड कर देंगे तो हमारा मिल जाएगा। तो ए प्लस बी मतलब एक बटा चार और प्लस वन बटा थ्री डिवाइड करेंगे, उसके बाद वन बटा टू से इंटू करेंगे, तो चार तीन का एलसीएम लेंगे तो बारह आएगा और ऊपर में तिरछा तिरछी गुना या फिर डिवाइड गुना का भी करेंगे, जैसे हम लोग भिन्न का जोड़ बनाते हैं तो ऊपर में तीन आएगा और इधर चार आएगा, ठीक है, और इधर हमारा वन बटा टू है, इधर जोड़ेंगे तो चार तीन सात बटा बारह और ये गुना में एक बटा दो है तो एक बटा दो, तो बारह दूनी चौबीस, सात बटा चौबीस आएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सात बटा चौबीस यहाँ पे बी में दिख रहा है, तो ये हमारा होगा बीच वाली संख्या। और तेईस में है पाई के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? तो हमने पहले भी देखा ऊपर जो होता है बाईस और नीचे सात होता है। बाईस किसी वृत्त की परिधि होता है और उसकी वृत्त का व्यास होता है सात, इसी को पाई का वैल्यू माना जाता है। तो ये ऑप्शन नंबर बी में है, ये हमारा आंसर होगा। और चौबीस नंबर है चौंसठ बरा ऊपर पावर में माइनस में है दो बट्टा थ्री, तो निम्नलिखित में किसके बराबर होगा? तो सबसे पहले चौंसठ है, ऊपर में माइनस दो बट्टा थ्री है, इसको अगर नीचे में लिखें तो नीचे इस प्रकार से लिख सकते हैं कि वन बटा चौंसठ और ऊपर में दो के पावर में तीन है। अब इसमें दो को अलग लिखेंगे इस प्रकार से वन बटा चौंसठ two into one by three, ठीक है। वन बटे थ्री का मतलब आपको पता है, इसको करनी के रूप में लिख सकते हैं। तो वन बटा चौंसठ का स्क्वायर और इसका इस प्रकार से लिख सकते हैं, ये इसका करने का तीन होगा, चूँकि वन बटा थ्री को इस प्रकार लिख देंगे हम लोग करने के रूप में, और ये चौंसठ का पावर जो है वो इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब यहाँ पे पावर दे सकते हैं या फिर यहाँ पे भी पावर दे सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा चौंसठ का, जब हम लोग इस प्रकार से घनमूल निकालेंगे तो चौंसठ का घनमूल कितना आएगा, चार आएगा, ठीक है। और ऊपर में स्क्वायर है तो चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ऊपर में एक रहेगा यानी सोलह, एक बट्टा सोलह इसका वैल्यू हो जाएगा। और एक बट्टा सोलह जो है अपने को दिखता है ऑप्शन नंबर बी में, तो इस प्रकार से बी इसका आंसर होगा। उसी प्रकार से इस ये वाला क्वेश्चन है, सत्ताईस है ऊपर में माइनस में दो और बटा थ्री है, तो इसको भी नीचे करेंगे तो सत्ताईस के पावर में दो बटा थ्री प्लस में आ जाएगा, ठीक है। ऊपर करेंगे तो माइनस में हो जाएगा, और दो बटा में थ्री है इसको अलग लिखेंगे तो वन बटा सत्ताईस टू इंटू वन बटा थ्री, और ये वन बटा थ्री को करने के रूप में लिखेंगे तो सत्ताईस इस प्रकार से सत्ताईस को चाहे तो यहाँ पर भी पावर दे सकते हैं सत्ताईस में, और या फिर इस प्रकार से हम लोग ये करने का थ्री हुआ। थ्री सत्ताईस का सत्ताईस का जो घनमूल है वो तीन आता है और तीन का स्क्वायर है, ठीक है। तो तीन का स्क्वायर कितना होगा, नाइन, वन बटा नाइन, ऊपर नाइन ऊपर वन रहेगा और नीचे नाइन, तो नीचे नाइन आएगा ना, तो वन बटा नाइन ये ऑप्शन नंबर डी है, तो ये हो जाएगा, ठीक है। नीचे करके ऐसा क्वेश्चन भी पीछे हमने बनाया, ठीक है। अब छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, उसी प्रकार से एट के पावर में वो है फोर बटा थ्री, तो एट के पावर फोर बटा थ्री इसको अलग लिखेंगे इस प्रकार से एट और इंटू में फोर अलग वन बटा थ्री अलग, तो वन बटा थ्री को हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं, आठ को इस प्रकार से, क्योंकि वन बटा थ्री है तो उसको इस प्रकार से करने के रूप में लिख सकते हैं, और ऊपर में फोर पावर के रूप में है या फिर यहाँ पर भी पावर दे सकते हैं या फिर सभी में पावर दे सकते हैं। तीन है इसलिए इसका आठ का घनमूल कितना आएगा, दो आएगा, दो के पावर चार, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, दो को चार बार गुना करेंगे तो सोलह आएगा, इसका जो मान है वो सोलह, ए वाला जो आंसर है वो होगा। और सत्ताईस नंबर में भी उसी प्रकार से वन बटा पाँच के पावर थ्री है और सभी के पावर में पाँच है, एक का तो एक ही रहेगा, ठीक है, लेकिन नीचे अगर देखें तो पाँच गुना तीन, पावर पावर से गुना होता है तो तीन गुना पाँच पंद्रह होगा। और ये जब ऊपर जाएगा नीचे रहता है तो ठीक प्लस हो जाता है, ऊपर जाता है तो माइनस में, यानी पाँच के पावर में माइनस पंद्रह, और ये आपको ऑप्शन नंबर ए में दिखता है, ये होगा। और इसी प्रकार से यहाँ पे अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देख रहे हैं बेस सेम है और पावर सबका अलग है, इसलिए इसका मतलब गुना में पावर जुड़ता है जब बेस सेम हो, ठीक है। तो यहाँ पे चार देख रहे हैं कि दोनों में है, तो इस पर इसीलिए चार गुना यहाँ पे तीन के पावर पाँच है और इंटू में चार सात के पावर पाँच है, तो यहाँ पे चार तीन के पावर पाँच और प्लस में सात के पावर पाँच जोड़ेंगे तो हम लोग पावर को ही पहले जोड़ते हैं, इसको इग्नोर करते हैं। अभी देखिए क्या होगा, पाँच एलसीएम लेंगे तो नीचे सेम तो ऊपर भी सेम, तीन प्लस सात तो ऊपर कितना हो जाएगा दस बटा पाँच, पाँच दूनी दस, यानी इसको ऊपर पावर को कैलकुलेशन करेंगे तो दो आता है, अर्थात चार के पावर दो मतलब चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा सोलह, तो इसका जो सोलह हो जाएगा वो आंसर बी हो गया, इसका मतलब बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। उनतीस नंबर ए के पावर माइनस उसी प्रकार से है, तो ए के पावर में माइनस इस प्रकार से है, तो इसमें हम लोग अलग लिखेंगे तो इसमें माइनस में है ना तो माइनस तीन अलग और गुना में एक बटा पाँच अलग, तो माइनस में है तो इसलिए तीन अलग और गुना में इस प्रकार से अलग। अब यहाँ पे इसको एक बटा पाँच को करने के रूप में लिख सकते हैं, तो ए के पावर थ्री और अंडर रूट यहाँ पे हो जाएगा पाँच, क्यों चूँकि यहाँ पे वन बटा पाँच है तो इसका करनी जो घात है वो पाँच होगा और ए के पावर थ्री होगा। और चूँकि ये माइनस में था पावर, माइनस में पावर था, इसको प्लस करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, नीचे सबसे पहले तो इसको नीचे ही कर लेंगे, ठीक है। ये माइनस में है ना तो यहीं पर इसको वन बटा ए के पावर माइनस थ्री बटा पाँच, उसके बाद इसको प्लस में ये हो जाएगा नीचे आने के बाद प्लस में हो गया, उसके बाद थ्री को अलग इंटू करेंगे और पाँच को अलग, तो इस प्रकार से एक बटा पाँच है, इसको करने के रूप में लिखेंगे, करनी घात के रूप में, तो अंडर रूट ये पाँच करनी घात रहेगा और ए के पावर में ये वाला थ्री रहेगा, ठीक है। नीचे रहेगा वन बटा ये आएगा, चूँकि ये माइनस में तो प्लस में हो जाएगा अब, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। उसी प्रकार से सेम वैसे ही है, यहाँ पर तीस नंबर क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे बेस ना सेम हो गया पावर सेम है, तो अपने को पता है जब बेस सेम ना हो पावर सेम हो तो पावर आपस में इसका एक हो जाता है, ठीक है। तो जैसे तीन गुना सात और पावर सभी का एक बटा चार हो जाएगा, तो सत्य इक्कीस के पावर एक बटा चार, तो इसका जो ऑप्शन है वो इक्कीस नंबर, ये मतलब ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। तो ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, इसमें तीसरी क्वेश्चन है, तो ये अब ख़त्म हो गया। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो वीडियो पे वीडियो के पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।